उसूलों पर जहां आच आए टकराना जरूरी है जो जिन्दा हो तो फिर जिन्दा नजर आना जरूरी है वसीम बरेलवी का ये शेर केरल के नव नियुक्त राज़ेपाल आरिफ मोहमद खान पर बिल्कुल सटीक बैठता है आरिफ मोहमद खान स्वतंत्र पार्टी, BKD, कॉंग्रेस, जन्तादल, BSP और BJP जैसी राजनीतिक पार्टियों में रहे लेकिन उन्होंने कभी अपने उसूलों से समझोता नहीं किया आरिफ मोहमद खान को केरल का 22 वा राज़ेपाल नियुक्त किया गया है और राजनीती के जानकार, मोधी सरकार के इस फैसले को एक मास्टर स्ट्रोक के तौर पर देख रहे है 1972-73 में अलीकड मुस्लिम युनिवसिटी स्टूडेंट युनियन प्रेसिडेंट से लेकर 2019 में केरल के राज़ेपाल नियुक्त होने तक उन्होंने वही किया जो उन्हें सही लगा फिर चाहे वो पार्टी के खिलाफ ही क्यों न हो मुस्लिम समाथ सुधारक माने जाने वाले आरिफ मोहमद खान ने जहां जुपल तलाफ बिल और जम्मो कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने का पुर्जोर समर्थन किया था तो वहीं शाह बानू केस में ततकालीन प्रुधानमंटरी राजीव गांधी के फैसले के मुखालफत करते हुए सत्ता को लाथ मार दी थी इसी तरह 2004 में बीजेपी के चिकेट पर कैसर गंज से लोग सभा चुनाव हारने के बाद जब उन्हें पार्टी में सम्मान नहीं मिला तो बीजेपी से किनारा कर लिया बीजेपी से किनारा करने के बाद भी आरिफ मुहमद खान च्रिपल तलाग बिल और कश्मीर से आज़िकल 370 हटाए जाने के फैसले पर मोधी सरकार के साथ कंधि से कंधा मिला कर खड़े रहे हाली में राश्रोपती रामनात्कोविंद ने आरिफ मुहमद खान समेथ पांच राज्य पालो के निउक्ती और तबादले में महर लगा इन पांच राज़ेपालों में सबसे महतुकून केरल के राज़ेपाल के तौर पर नुक्त हुए आरिफ मुहम्मद खान माने जा रहे हैं आरिफ मुहम्मद खान को मुसलिम समाच सुधारक के तौर पर जाना जाता है शायदे से लिए मोधी सरकार ने उन्हें केरल जैसे राजी का गवर्नर न्यूक्त कर मास्टर स्ट्रोक चला है दरसल वामपंथी सरकार द्वारा शासित केरल में इसलाम धर्म दिन बदिन बढ़ता जा रहा है केरल में वामपंथी और कॉंग्रेस जैसी पॉलिटिकल पाचियां वोट बैंक की राजनीती के लिए मुसलिम ईसायों का तुष्टि करन कर रही है मुसलिम युवाओं की गिरफतारी उन्हें कटर बनाने केरल में मुसलिम युवाओं को कटरता सिखाने वाले स्कूल खुलने जैसी खबरें, अख़बारों और न्यूस चैनलों की सुर्खियां बनती जा रही है इसलाम के नाम पर युवाओं को उकसाने वाले भाशन दिये जाते हैं और ऐसे भाशन देने वालों को हीरो की तरहा दर्शाया जाता है केरल में लब जिहाद के कई मामले सामने आ चुके हैं एक अनुमान के मताबिक पिछले 10 साल में करीब 10,000 हिंदू लड़कियों का धर्म परवर्तन कराया जा चुका है इतना ही नहीं 2016 में केरल के करीब 20 लड़के गायब हो गए थे बाद में जिनके आतंकी संगचन ISIS में शामिल होने की खबर आए भारतिय सुरक्ष एजन्सियों की रिपोर्ट के मताबे केरल में 98 मुसलिम पुरुष और बच्चे आतंकी संगचन ISIS में शामिल हो चुके हैं केरल के मुसलिमों की एक साक्षरता दर काफी उची है और ऐसे में इनके अंदर कटरता भरना मोधी सरकार के लिए बड़ी चिंता का सबब था ऐसे में मुसलिम समाद सुधारक की छवी रखने वाले आरिफ मुहम्मद खान का केरल का राजेपाल नियुक्त होना मोदी सरकार का एक मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है गौर्तलिब है कि ये वही आरिफ मुहम्मद खान है जिन्होंने ट्रिपल तलाग पर शहबानो केस में राजीव गांधी क्याबिनेट से हिस्तीफा दे दिया था शहबानो ने ट्रिपल तलाग के बाद अपने पती से मुआफ़जा पाने के लिए सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा खटकट आया था सुप्रीम कोर्ट ने शहबानो के पक्ष में फैसला सुनाया था जिसे मुसलिम नेताओं के दबाव में आकर ततकालीन राजीव गांधी सरकार ने संसद में कानून बना कर पलट दिया आरिफ मुहम्मद खान शहबानो पर सुप्रीम कोट के फैसले के पक्ष में थे और राजीव गांधी सरकार के इस फैसले के विरोध में उन्होंने मंत्री पत से स्तीफा दे दिया और कॉंग्रस को भी अलविदा कह दिया था और कि इसका गुझता हूपू एज को बढूडरी शीव इस जाूट्ट इसकी पार्णी फिर खान प्रिट पार्णी और पैंज्या के विधिक लुट्टीर और गोगोड्स है विदू कॉंग को भी तैसले की बढ़े पास्ति कि इस जाएंद पूंट्टीर तो इसक्राइव़ वैत कर देखिसे में हम नियुक्ट काम कश्मीद तरह सब्सक्राथा टेखिट एक शरिखने लेंटरेट निए और साथक्राथ प्रॉट है तरह से फिर्व प्रॉट ह। और टेख लूले देख प्रॉट को ए सब्सक्राथ लेखनाट ..." in that form, did not exist, till it was abolished". Well, this is an opportunity to serve. I was born in UP. I am fortunate to be born in a country like India, which is so vast and so rich in diversity. so it is a great opportunity for me to know this part of India which forms the boundary of India and which is called God's own country it's a very beautiful place, it is described as God's own country great people, great state Sir, also if you talk about Jammu and Kashmir, article 370 has been abrogated from there so what is your take on it sir? No, no, I have made this point many times earlier that 370 as it was enacted in 19, at the time of the constitution sometime in 1953-54, 52-53 as it was enacted then that article in that form does not exist, did not exist till it was abolished so what is your take on it? you so what is your take on it? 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 झाल झाल